वो लोकसभा के परिणाम घोषित होने वाले हैं और इस तारीख का इंतजार पूरा देश जोरों शोरों के साथ कर रहा है। साथ ही साथ मध्य प्रदेश में भी इस तारीख का बेसब्री से इंतजार है, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि 4 जून को जब लोकसभा के परिणाम आ जाएँगे उसके बाद मध्य प्रदेश की राजनीति में कई बड़े राजनीतिक घटनाक्रम होने जा रहे हैं और ऐसा माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश की राजनीति जो है वो 4 जून के बाद यानी कि लोकसभा चुनावों के जब परिणाम आ जाएँगे उसके बाद गति पकड़ेगी। इन सभी विषयों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मध्य प्रदेश के वरिष्ठ पत्रकार अजय बोकिल जी। उन्हीं से जानेंगे कि आखिरकार लोकसभा के परिणामों का मध्य प्रदेश की राजनीति पर क्या असर पड़ने वाला है। जैसा कि मीडिया में खबरें आ रही हैं कि लगातार मध्य प्रदेश में 4 जून के बाद कई बड़े राजनीतिक घटनाक्रम देखने को मिलेंगे, हो सकता है मंत्रिमंडल में फेरबदल भी देखने को मिले, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, पहली बात तो नतीजे क्या आते हैं इसमें काफ़ी कुछ निर्भर करेगा। बीजेपी सत्ता में लौटती कि नहीं लौटती, कितनी ताकत से लौटती है, या उस पहले से कमज़ोर स्थिति में लौटती है या नहीं भी लौटती है, उस पर सारा आगे निर्भर करता है। पर अभी मोटे तौर पर जो सर्वे आ रहे हैं और उसके हिसाब से लोग अंदाज लगा रहे हैं कि किसी तरह से बीजेपी की वापसी हो जाएगी, ऐसा लग रहा है। लेकिन अगर हाईकमान उतना ताकतवर ढंग से नहीं लौटा तो उसका भी राज्य इकाइयों पर कहीं ना कहीं असर तो होगा उसका। और मुख्यमंत्री जो मतलब बीजेपी के वो ज़्यादा बेहतर ढंग से आज़ादी से काम कर सकेंगे, ऐसा मेरे को लगता है। मध्य प्रदेश में मंत्रिमंडल विस्तार का तो पहले से अभी ड्यू है, तो कुछ नए चेहरे उसमें शामिल किए जाने हैं। और जैसे बीच में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि भाई मतदान कम हो रहा है, और इसके लिए उन्होंने मंत्रियों को एक तरह से ताकीद की थी कि भाई आप मतदान बढ़ाइए और जो इसमें असफल रहेगा उसकी कुर्सी जा सकती है। अगर ये पार्टी इसको आगे फॉलो करती है तो हो सकता है कि कुछ लोगों की कुर्सी चली जाए, क्योंकि लगभग सभी के यहाँ मतदान घटा है आमतौर पे। तो क्या पूरे मंत्रिमंडल के बदल डालेंगे क्या, ये भी सवाल है।
हाँ सर, जैसा कि ये भी माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उनको समय नहीं मिल पाया, लोकसभा चुनाव में व्यस्त हो गए, जो मध्य प्रदेश सरकार की गति होना चाहिए थी काम करने की वो गति नहीं मिल पाई। तो लोकसभा चुनाव के बाद आप क्या मानते हैं कि क्या मोहन जो मुख्यमंत्री हैं उन्हें अपना जो राजनीतिक अनुभव है वो दिखाने का और ज्यादा मौका मिलेगा, या फिर ये भी हो सकता है कि केंद्रीय आला कमान कोई और ऑप्शन भी ढूंढेगा?
नहीं, देखिए, मैंने कहा ना कि अभी लोकसभा के नतीजे क्या आते हैं सामने, इसके बाद इसके ऊपर काफ़ी कुछ निर्भर करता है। मोहन यादव को जिस उद्देश्य से लाया गया था वो उद्देश्य पूरा होता है कि नहीं होता, ये भी आला कमान देखेगा, क्योंकि उनको मुख्यमंत्री बनाने के पीछे असली मकसद ये था कि उत्तर प्रदेश और बिहार के अंदर जो यादव बहुल इलाके हैं और वहाँ से यादव वोट बैंक बीजेपी की तरफ वो खींचें, खींच कर लाएं, उसमें कितना सफल होते हैं ये तो चुनाव नतीजे से पता चलेगा। उन्होंने मेहनत तो की है, कई जगह उनको भेजा गया इस तरह से। तो चुनाव प्रचार जो सफल होता है कि नहीं, रिज़ल्ट में वो दिखता है कि नहीं दिखता, इस पर भी काफ़ी कुछ निर्भर करेगा। और अभी तक उनकी छवि मोटे तौर पर यह रही है कि वो दिल्ली के आदेश का पालन ही ज़्यादा कर रहे हैं, इससे भी उनको मुक्त होना पड़ेगा। अब ये यह है कि चूंकि वो बने और उसके बाद ही दो महीने बाद ही चुनाव आ गए, तो वो उस तरह से उतना शायद ध्यान नहीं दे पाए होंगे और स्वाभाविक है कि प्रचार के अंदर ज़्यादा उनकी ऊर्जा खर्च हो रही है। और वहाँ क्या होता है ये तो अलग बात है, खुद मध्य प्रदेश में बीजेपी का परफॉर्मेंस क्या रहता है इस पर भी काफ़ी कुछ निर्भर करता है। इन्होंने तो मिशन 29 सेट किया था पूरा, तो उनतीस में से क्या उनतीस इस बार जीत पाएंगे या फिर कितनी कम सीटें हो सकती हैं। वो जो अगर एक एक को छोड़ दिया है तो बाकी अगर और भी हारते हैं तो वो तो बीजेपी खाते में से कम होंगी। इसका असर जो है वो केंद्रीय उस पर दिखाई पड़ेगा, उनके टोटल पर, उनके फिगर पर। तो अभी अभी बहुत अटकलबाजी है। ये बात जरूर है कि मंत्रिमंडल का विस्तार होना है, जो क्योंकि जो लोग इसमें और शामिल हुए हैं बीजेपी में, बाहर के भी लोग भी आए हुए हैं, इनको भी इनको कहीं ना कहीं एडजस्ट करना है। तो ये भी बीजेपी के सामने कई कई चुनौतियां हैं जो कांग्रेस ने लोग काफ़ी भर लिए हैं, इधर से उधर, ये भी आ गए वो भी आ गए, उनको भी कहीं ना कहीं काम देना है। तो उसी आधार पर जो है वो आगे मंत्रिमंडल का तय होगा किस रूप कैसे होता है।
तो सर, जैसा आपने बताया कि जो मंत्रिमंडल में फेरबदल होने की संभावना तभी है जब लोकसभा चुनाव के परिणामों में कुछ देखने को मिले, लेकिन राजनीतिक गलियारों में एक खबर ये भी चल रही है कि बीजेपी का जो संगठन है उसमें बड़े स्तर पर फेरबदल देखने को मिल सकता है। चूंकि आपका काफी लंबा समय है बीजेपी संगठन की आपने नजर भी रखी है, तो क्या मानना है आपका?
देखो क्या होता है कि पहले मंत्रिमंडल का विस्तार होता है, अमूमन जो परंपरा रही एक तरह की, ये देखने में जो आया है, और उसके बाद वहाँ जो लोग जाएंगे या वहाँ से जो लोग कम होंगे तो वो उन, उनको कहीं ना कहीं संगठन में एडजस्ट किया जाता है। अमूमन संगठन का जो फेरबदल है वो अक्सर मंत्रिमंडल विस्तार के बाद ही होता है। और वैसे तो बीजेपी के अंदर ऊपर से नीचे तक फेरबदल होना है संगठन के स्तर पर भी, क्योंकि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे, जे पी नड्डा वो भी खुद एक्सटेंशन में चल रहे हैं। हमारे यहाँ जो वी डी शर्मा अध्यक्ष हैं ये भी एक्सटेंशन में चल रहे हैं। अगर कल को मान लो मंत्री बनते हैं तो ये पद तो वैसे ही खाली होना है, तो आखिर ये फेरबदल तो होना ही होना है। अब सवाल ये है कि कब होता है, ये ये आगे की परिस्थिति पर निर्भर करता है, किसको लाते हैं, उन, उसके आगे क्या गणित होंगे। खास करके जेपी नड्डा जी ने अभी ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे दिया कि भाई अब बीजेपी को आरएसएस की ज़्यादा जरूरत नहीं है, वो खुद ही सक्षम है चलाने के लिए, इसकी क्या प्रतिक्रिया होती है और इस तरह से आरएसएस में किस तरह भूमिका निभाता है आगे संगठनात्मक फेरबदल में भी। तो ये सारी चीज़ें अभी तय होनी है, अभी बहुत जल्दबाजी कुछ भी कहना, जब तक नतीजे नहीं आ जाते। और नतीजे क्या आते हैं, अगर नतीजे उल्टे ही आ गए तो, तो फिर मामला पूरा ही गड़बड़ा जाएगा यहाँ से वहाँ तक, ये भी संभव है ना। तो
सर, बस एक आखिरी सवाल और कि आपका काफी लंबा राजनीतिक पत्रकारिता का अनुभव है, लेकिन जब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश के वर्तमान मंत्रिमंडल की, तो ये देखा जा रहा है कि इस मंत्रिमंडल में ज्यादातर जो जातिगत नेता हैं उन लोगों को तरह तरजीह दे गई दी गई थी और उसके साथ साथ अब ये माना जा रहा है कि सरकार को अगर गति से चलाना है तो ये जो जातिगत समीकरण देख के जिन लोगों को मंत्री बनाया था उनका पत्ता कट सकता है और बाकी जो काम करने वाले मंत्री हैं जैसे कि गोपाल भार्गव हुए, उन्हें काफी लंबा अनुभव है, भूपेंद्र सिंह जो घर बैठे हुए हैं, तो इन लोगों को क्या फिर से मौका मिल सकता है क्या?
मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। इसके बारे में कुछ बीजेपी क्या फार्मूला तय करती है ये इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। जिन्होंने अगर उन्होंने तय कर लिया कि इनको घर बैठाना है तो वो घर बैठा देंगे। वो कोई गारंटी से ये भी नहीं कह सकता कि शिवराज सिंह चौहान केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्री बनेंगे। बने मोदी जी ने सिर्फ ये कहा कि मैं दिल्ली ले जाऊंगा उनको, ये नहीं कहा कि क्या काम दूंगा। तो सवाल ये है कि ये तो आला कमान तय करेगा और बीजेपी की जो स्थिति अब है आज की तारीख में वो टोटली जो है वो हाईकमान सेंट्रिक है पूरा का पूरा। तो वहां से जो निर्देश मिलेंगे कि आगे क्या करना है, कैसे करना है, किनको किन, किनका पुनर्वास करना है, किनका नहीं करना है, किनको घर बैठाना है, तो वो तो उस हिसाब से तय हुआ। इस बारे में कुछ भी अंदाजा लगाना बड़ा कठिन है।
तो बिल्कुल अजय बोकिल जी के साथ हुई चर्चा में ये स्पष्ट हो चुका है कि मध्य प्रदेश में मंत्रिमंडल विस्तार होना है या नहीं होना, ये पूरा निर्णय केवल और केवल लोकसभा चुनावों के परिणामों पर निर्भर करता है। चूंकि मध्य प्रदेश में अगर सकारात्मक परिणाम आते हैं तो शायद मंत्रिमंडल में आपको कोई बड़ा फेरबदल देखने को न मिले और वहीं अगर इसके उलट कुछ होता है तो आपको मध्य प्रदेश के अंदर आने वाले दिनों में मंत्रिमंडल यानी कि सरकार और संगठन दोनों स्तर पर फेरबदल देखने को मिल सकते हैं। कुछ भी हो, आप तक हर छोटी बड़ी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए आप Aayudh के साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए Aayudh। Aayudh को फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। इसके अलावा आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
लगातार जुड़े रहने के लिए Aayudh को सब्सक्राइब ज़रूर करें।